Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज का टॉपिक आपको नजर आ रहा होगा जिसका नाम है addiction. सबको addiction का मतलब बहुत अच्छी तरीके से पता है, दैट इज कॉल्ड लत लगना किसी चीज़ के लिए। हम इतने बावले हो जाते हैं कि हमें पता ही नहीं होता कि वो चीज़ हमारे बेनिफिट्स की है या नुकसान की है, उसी को addiction बोलते हैं गाइस, राइट। अब ये जो addiction है कई बार हमें एक अच्छी राह पर ले जाता है और कई बार एक बुरी राह पर ले जाता है। जैसा अभी मेरे से काफ़ी सारे students गाइज इस चीज़ को शेयर कर रहे हैं कि हम लोगों को addiction है social media का, जिसमें हम लोग फ़ोन्स में रील्स देख रहे हैं तो देखते ही जाते हैं, हमें पता नहीं चलता कब आधा घंटा एक घंटा निकल जाता है। उसी तरीके से गेमिंग का addiction, जो कि मेरे तो काफ़ी सारे students में मैं खुद देखती रहती हूँ, इतना ज़्यादा addiction है गेमिंग का। क्या नाम है उस गेम का, फ्री फायर। भाई डायमंड खरीदने में लगे रहते हैं। हाँ जी, कहाँ घर बनाना है डायमंड का, क्या करना है उन डायमंड्स को, इतने पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो आप, दैट इज़ नॉट, मतलब इसको इन्वेस्टमेंट बिल्कुल नहीं कहेंगे जो आप पैसा उसमें लगा रहे हो, दैट इज़ नॉट इन्वेस्टमेंट, ठीक है, वो आपको रिटर्न नहीं दे रहा। इन्वेस्टमेंट उसे कहते हैं जहाँ पे आपको इन रिटर्न कुछ मिलता है। तो गाइस ये जो गेमिंग है या social media है, ये हमारे रिलैक्स का एक पार्ट बनाया गया था कि जब आप मेन काम करके थक जाओ, पढ़ाई करके थक जाओ या ऑफिस से आकर थक जाओ, तो आपको अगर रिलैक्स ऑफ माइंड चाहिए तो आप social media पर थोड़ा टाइम बिता लिया या गेमिंग खेल लिया। बट हमने क्या कर दिया है, हमने अपने मेन काम को तो दरकिनार कर दिया और इसको अपना मेन काम बना दिया। तभी तो ये हमारे लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया कि घर में कोई कुछ बोलता रहता है, हम उन्हें इग्नोर मारते हैं और इवन इतना ज़्यादा एग्रेसिव हो रखे हैं जो कि हमें नहीं पता चलता। ये सामने वाला बंदा नोटिस करता है कि आगे वाला कितना एग्रेसिव होकर जवाब दे रहा है। सो गाइज ये एक addiction का पार्ट है जिसमें काफ़ी सारे students जो हैं वो फंस रखे हैं, लेकिन वो नहीं जानते। ये एक थोड़े टाइम की खुशी तो देता है, लेकिन एक नुकसान जो है वो जीवन भर का होता है। लाइक ये जो प्लेजर है आप थोड़े टाइम के लिए एंजॉय करोगे। जैसे कि मैं बहुत सारे अपने ही students में देखती हूँ एक सिगरेट का, मतलब उन्हें ट्राई करना है सिगरेट पी के क्या होता है और रोज़ ट्राई करने जाना है या हफ्ते में एक बार ट्राई। तो गाइस जब आप उस फ्रेंड जोन में होते हो, कोने में जाते हो, सुट्टा फूकते हो और भाई एक अलग ही खुशी आप लोगों के चेहरे पर दिखाई देती है। फिर ट्यूशन में आने से पहले च्युइंगम खा लेते हो कि मुझे तो स्मेल आएगी ही नहीं, है ना। तो ये जो एक चीज़ है ना, ये आपको उस समय प्लेजर तो दे रही है बट बॉडी को अंदर से आपको नुकसान पहुंचा रही है। और ये एक ऐसा नुकसान है जो आपको पता भी है लेकिन फिर भी आप कर रहे हो। और ये एक ऐसा नुकसान है जिसके बारे में आपको नहीं पता कि आप एडिक्टेड हो इसके, लेकिन आप फिर भी अपने आप को नुकसान पहुंचाते हो। क्योंकि जिस समय पर आपके एग्जाम्स आएंगे, जिस समय पर आपका रियल वर्ल्ड आएगा to face exams and all, तब आप, अ, ये चीज़ को लेके परेशान होंगे कि यार हमने अपना सारा समय तो इन पर निकाल दिया था। और हो सकता है तब भी आपको इस चीज़ का रियलाइज ही ना हो कि आपने अपना सारा समय इन चीज़ों में ख़राब कर दिया। तब आप पेपर को कोसोगे, क्यों आ गए पेपर, बिल्कुल बेकार से हैं यार, कहीं से चीटिंग ही मार ले।
सो, ये क्या है गाइज, हम एक चीज़ को लेके एडिक्टेड है बट हमें नहीं पता, और ये उन्हीं में से एक बहुत बड़ा रीज़न है गेमिंग, social media. तो मुझे ऐसा लगता है ऐसा क्यों हो रहा है, सिर्फ एक रीज़न है इसके पीछे कि आप अपने मेन गोल को भूल चुके हो। मेन गोल आपका लाइफ का क्या है वो भूल चुके हो। अब एक इल्यूजन वर्ल्ड है हमारा, इल्यूजन वर्ल्ड कह, कह सकती हूँ मैं, जहाँ पे लोग री-, रील्स के थ्रू फेमस होना चाहते हैं, जहाँ पे लोग और ज़्यादा इंपॉर्टेंस गेन करना चाहते हैं, लेकिन ऑनलाइन। ऑफलाइन वो क्या है कुछ भी नहीं है, लेकिन ऑनलाइन एक उनको एक कहते हैं ना फेमस होना है। तो एक इल्यूजन वाले वर्ल्ड में हम लोग जीने की हम लोगों को आदत हो गई है, क्योंकि हम फ़ोन से बाहर निकलना ही नहीं चाहते, हम अपने आसपास क्या हो रहा है उसे देखना ही नहीं चाहते। तो अब हमारे पास जो हमारा मेन एम था उसको तो हम भूल चुके हैं, हमें मेन एम और कुछ है नहीं, तो हम इसमें अपना समय बिताते हैं। तो इसको निकालने के लिए तो मैं कुछ नहीं कह रही आपको कि आप निकलो, आप इतना घंटे पढ़ाई करो, सिर्फ इसमें इतना समय दो, उतना दो, आपके ऊपर है भाई। अपना दिमाग यूज़ करो, अपने माइंड को सही जगह पर लगाओ और देखो कि मेरे लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है in real world, not illusion वाले वर्ल्ड में जहाँ पर हमें डायमंड मिलते हैं, जहाँ पर हम फेमस हो रहे हैं रील्स के थ्रू, 63 के हमें लाइक्स मिल रहे हैं। भाई वो एक ऐसा वर्ल्ड है जहाँ से आपको, अगर आपको इनकम हो रही है तो ज़रूर आप उसमें टाइम स्पेंड करो, 8 घंटे क्या 10 घंटे करो अगर वो इनकम प्रोवाइड कर रहा है। बट अगर इनकम प्रोवाइड नहीं हो रही है, बस लगे पड़े हैं, तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है। तो आपको मुझे ऐसा लगता है थोड़ा सा शांत बैठ के अपने आप को सोचने समझने की आपको ज़रूरत है कि मेरा एम क्या है। और अगर बिना एम के ज़िंदगी जी रहे हो गाइस तो आगे चल के बहुत दिक्कत होगी जब एक एज अचीव करोगे और कुछ भी अचीवमेंट्स नहीं होंगी हाथ में, क्योंकि अचीवमेंट्स एज के साथ आनी ज़रूरी है। 30, 25, 20 तक कुछ तो अचीव करना है ना, नाम अपना बनाना है या बस गिराना है। तो उसके लिए गाइस आपको एक रियल वर्ल्ड में आपके क्या एम है उसको जानना बहुत ज़रूरी है, इनसे बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है। अगर इनकम सोर्स है, मैं कहती हूँ जाओ, बिल्कुल जाओ, लेकिन अगर इनकम सोर्स नहीं है तो कम समय दो इन चीज़ों में और अपना एम कुछ बनाओ ताकि कुछ अचीव कर सको लाइफ में, ताकि आपका addiction गाइस जो है आपके, आपके लिए नुकसानदायक ना बने, आपके परिवार के लिए नुकसानदायक ना बने। काफ़ी सारे students इस चीज़ को लेके जो चिंता में है, प्लीज़ आप अपना टाइम डिसाइड करो कि कितना देना है मुझे, मेरा एम क्या है। जब एम सामने होगा तो ये दरकिनार हो जाएगा। अभी कोई एम नहीं है ना लाइफ में, अभी ना तो हमें परसेंटेज नज़र आ रही है कितना अचीव करना है, ना ही हम स्कूल जा रहे हैं, ना ही हमारे, हमें कोई समझाने वाला है, और अगर कोई घर वाला समझाता है तो हम उसे भी नेगेटिव ले लेते हैं। सो, इसलिए गाइज मेरी रिक्वेस्ट है सभी students से कि डिसाइड करो अपना एम और इनको उतना समय दो जितना ज़रूरी है। Thank you.